सिनब गाली को लेकर जिस तरीके से देश के अंदर किंद्र सरकार के खिलाब छात्रों ने प्रदर्शन किया बिहार में भारी बवाल हुआ उसके बाद कई जो कोचिंग संस्थान के संस्थापक हैं उनके उपर अब प्रशासन नकेल कसना सुरू कर चुकी है बदा दे आपको कि छात्रों का जो लगतार उपद्रव था उसके उपर आक्शन लिया जाना शुरू कर दिया गया है बदा दे आपको कि कई जगों पर बिहार में जो ट्रेन थी उसे आग के हवाले कर दिया गया था इसके बाद बिहार में जो सियासी राड है वो तेज हुआ आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हुआ और निती सरकार की जो प्रशासन है वो कटगरे में खरी हुई वेरहाल अब ये मामला शांत नजर आ रहा है और अब जो प्रशासन है वो एक्शन में दिख रहा है इसी क्रम में जो गुरु रह्मान जिनकी कोचिंग है उनकोई अब कहीं न कहीं जो मुसीबत है वो बढ़ती नजर आ रही है बता दे आपको कि गुरु रह्मान को पटना पुलिस बहुत ही जल्द नोटिस भेजने वाली है इसके साथ ही उनसे पुश्टाच जो है वो की जा हैं और एक वीडियो उन्होंने जारी किया था जिसमें उन्होंने कहा था कि वो फरार नहीं है जब भी पुलिस चाहेगी वो हाजिर हो जाएंगे तो ऐसे में अब ये ख़बर निकल कर सामने आ रहे है कि बहुत जल्द उन्हें नोटिस भेजा जाएगा और जो सवालों की पुलिस की वो भी तैयार है इससे पहले गुरु रह्मान के जो कोचिंग है उसमें भी च्छापे मारी की गई थी इस दोरान इंकम टैक्स ने भी जो च्छापा है वो मारा था और कुछ जो नगद रासी है वो रह्मान के कोचिंग इंसीच्चूट से मिला था जिसके बाद उनकी मुसिबत बढ़ी है ऐसे में अब जब सेना भरती को लेकर महल सांथ है तो प्रशासन उन तमाम लोगों पर नकेल कसने की कवायद में जुटा है जो लोग लगतार हिंसा भरका रहे थे उन में से एक नाम गुरु रह्मान का भी है देखने वाली बात होगी कि गुरु गुरु रह्मान से जो जुरी खबर सामने आ रहे थे उसके मुताविक गुरु रह्मान की जो मुश्किले है वो बढ़ती दिख रहे हैं लोग यहां दिल्ली बंबई में घर पर खरिते जा रहे हैं पर एक यह साहब है कि अपना घर बेच लिए है महां पूरा पैसा लगा दिल्ली में घर लेने के लिए अरे बाबु जी तो अपना एक नया घर खरीद भी तो रहे है ना नया घर खरीद रहे हैं कहां पूर्णिया में पूर्णिया में हां अरे बाबु जी दिल्ली बंबई में घर खरीदना अच्छी बात है लेकिन अपने घर पे घर खरीदना ब मतलब अपने शहर में अपना घर जी बिलकुल अब कीजिए घरवापसी पूर्या के पैनोरोमा सिटी और पैनोरोमा हाइट में पैनोरोमा सिटी और पैनोरोमा हाइट आपके शहर में आपका अपना घर